Hello and welcome back everyone. Last video में हम लोगों ने बेसिक न्यूमेरिकल ऑपरेशंस डिस्कस किए थे। इन सेम सीक्वेंस आज हम बात करने वाले हैं, अ, कुछ string operations जो JavaScript में हम लोग यूज करते हैं और काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं जब किसी भी, अ, लॉजिक को इम्प्लीमेंट करते हैं या कोई प्रोग्राम बनाते हैं। सो, जो आज हम string operation पढ़ने वाले हैं ये आपके जो डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं उनमें काम आने वाले हैं, तो इसको अच्छे से समझना है first of all. And step wise step मैं आपको जो समझा रहा हूँ उसको अच्छे से सीखेंगे। और कुछ बच्चों की क्वेरी आ रही थी कि जो एक्टिविटीज़ हैं हमारी हर एक सेक्शन के बाद में उनमें कुछ प्रोग्राम्स हैं और वो, अ, प्रैक्टिकली उस उन पे भी एक वीडियो बनाने के लिए। सो, एक बार ये फिनिश हो जाता है then we will move on that. Now, uh, बात करूँ मैं अगर string operation की तो सबसे पहले मुझे ये पता होना चाहिए string क्या होता है। तो मैं बता दूं कि जो भी, अ, सेट ऑफ करेक्टर, अ, कह सकते हैं, ठीक है, सेट ऑफ करेक्टर्स string कहलाता है। जैसे, अ, डबल कोटेशन में मैंने लिखा हेलो JavaScript, तो ये मेरे लिए क्या है, एक string है, ठीक है। अ, और वी कैन ऑल्सो से, अ, करेक्टर्स का कॉम्बिनेशन या फिर करेक्टर्स का जो एक कलेक्शन है वो आपका string कहलाता है। एंड इस पे हम क्या ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, so major operation that can be performed is concatenation. Concatenation is to add is to plus, दो strings को ऐड कर देना कहलाता है कॉन्केटिनेशन, ठीक है, which can be performed by placing plus sign between two strings. दो strings को हम ऐड करने के लिए, कॉन्केट करने के लिए क्या यूज करते हैं, साइन, प्लस साइन का यूज करते हैं। दिस कैन बी डिस्कस्ड, हम पहले भी ये बात डिस्कस कर चुके हैं। एंड जो कॉमन string operation है उसमें से सबसे पहला आता है लेंथ। जो लेंथ मेथड है ये क्या करता है, आपके string का लेंथ कैलकुलेट करता है। फॉर एग्जांपल आपने क्या किया, V A R, V A R से क्या करते हैं हम, कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं और यहाँ पे हमने वेरिएबल का नाम दिया है एस टी आर, और उस एस टी आर वेरिएबल में मैं क्या स्टोर करवा रहा हूँ, एक string स्टोर करवा रहा हूँ। देखिए डबल कोटेशन में आप जब भी कोई चीज़ लिखते हैं सेट ऑफ करेक्टर्स को तो वो एक string कहलाता है। और यहाँ पे मेरे पास string क्या है, हेलो JavaScript, जिसको मैंने किस में स्टोर करवा दिया है, एस टी आर नाम के एक वेरिएबल में। नाउ अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो string है इसकी लेंथ कैलकुलेट करना चाहता हूँ तो मुझे लेंथ मेथड कॉल करना होगा, और वो हम कैसे करेंगे, इस वेरिएबल की लेंथ कैलकुलेट करने में इसका यूज करते हैं। तो कैसे करेंगे, document dot write. Document dot write क्या करता है, आपके ब्राउजर पे डिस्प्ले कर देता है, ठीक है। यहाँ पे आपने क्या लिखा, S T R dot length, length method call किया, और यहाँ पे S T R dot length जो आपने लिखा है ये क्या कैलकुलेट करेगा, एस टी आर वेरिएबल में जो string है उसकी लेंथ कैलकुलेट करेगा। और यहाँ पे आप देखेंगे इसका लेंथ जो है वो कितना है, काउंट कर लेंगे, ये फाइव हो गया, ये फोर, फाइव और फोर आपका कितना हो गया, नाइन और फाइव फिफ्टीन, और एक ये जो बीच में स्पेस दिया है हमने दोनों के बीच में स्पेस भी जो है वो भी आपका एज है लेंथ काउंट होता है। तो जो भी वाइट स्पेस इन बिटवीन आप कोई भी string में यूज करते हैं वो आपका काउंट होता है उसकी लेंथ में। तो टोटल कितना हो गया, फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन। तो यहाँ पे जो ब्राउज़र पे आपको रिटर्न होगा, जो डिस्प्ले होगा वो क्या होगा, इस string की लेंथ कितनी होगी, सिक्सटीन होगी। तो ये लेंथ क्या करता है, आपके string का लेंथ रिटर्न करता है। दूसरा आपके पास सर्च होता है। सर्च क्या करता है, किसी भी string को जब आप किसी पर्टिकुलर एक string में सर्च करते हैं किसी भी वर्ड को या किसी भी करेक्टर को, तो वो उसकी लोकेशन को रिटर्न करता है। It return the starting location of passing string, otherwise return minus one. अगर नहीं मिलता है तो वो माइनस वन पास करता है। देखिए यहाँ पे मैंने एक string लिया एस टी आर, जिसमें क्या लिखा है, this is my first script in JavaScript. तो ये एक कंप्लीट बड़ी string है और इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, S T R dot search, और सर्च क्या कर रहा हूँ, स्क्रिप्ट। तो पहली बार जब स्क्रिप्ट आएगा वो यहाँ पे आ रहा है आपका स्क्रिप्ट। तो ये जो आपका स्क्रिप्ट है ये ध्यान रखें JavaScript में ये एस कैपिटल है और ये एस स्मॉल है, तो ये आपका इसी स्क्रिप्ट को रिटर्न करेगा, इसी स्क्रिप्ट का लोकेशन बताएगा आपको, ठीक है। तो this is my first script. तो ये आपका कितने नंबर पे स्टार्ट हो रहा है आपका कैलकुलेट कर लेंगे। फोर फाइव स्पेस काउंट हो गया, सिक्स सेवन, फिर स्पेस एट, फिर टू नाइन और फिर स्पेस टेन और फिर ये फाइव फिफ्टीन, फिर स्पेस सिक्सटीन। बट आपका जो है नंबर जो स्क्रिप्ट स्टार्ट हो रहा है वह सेवनटीन से हो रहा है, तो आपका रिटर्न क्या करेगा, सेवनटीन रिटर्न करेगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नाउ सब string क्या करता है, सब string मेथड जो है वो एक्सट्रैक्ट करता है किसी भी स्क्रिप्ट का कोई पोर्शन आपको एज ए string चाहिए तो आप उसको क्या करते हो, सब string मेथड का यूज करते हैं। यानी कि सब string यानी कि इस पूरी जो string है इसमें से कोई पोर्शन आपको कट आउट करना है, यानी कि एज ए string आपको रिक्वायर्ड है, तो आप उसमें से वो एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं with the help of sub string. अब सब string में जो है आपको दो वैल्यू पास करनी पड़ती है, स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट। ये जो आपकी कंप्लीट string है इसका स्टार्टिंग लोकेशन और एंड लोकेशन आप बताएंगे तो वो रिटर्न करेगा। जहाँ पे जैसे आपने लिखा एस टी आर, ये एक वेरिएबल जो है एस टी आर में स्टोर हो गया। Now S T R dot sub string seven comma sixteen, तो सेवन लोकेशन से स्टार्ट होगा और सिक्सटीन तक का वो आपका string रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ तक आपका सेवन हो जाता है, तो वो क्या करेगा, सॉरी यहीं पे हो जाता है सेवन, तो ये आपका रिटर्न करेगा यहाँ से माई, और फिर सिक्सटीन यहाँ पे फिनिश होगा तो माई फर्स्ट, तो माई फर्स्ट जो है वो आपका सब string आपको रिटर्न कर देगा। तो this is the way you can use length, sub string, search, ठीक है। Now mixing numbers and strings, जब आपका भी आपको ऐसा रिक्वायर्ड होता है कि आपको नंबर्स के साथ string यूज करना होता है, in that case an expression which is mixing of a number and string is generally required when we have to describe a meaning of display the value to the user. इस तरीके का आपकी रिक्वायरमेंट होती है कि आपको नंबर के साथ string डिस्प्ले कराना है तो आप इसका यूज करते हैं। If we use to display total marks and percentage of a student, then we can, uh, specify which value is for the total marks and which value is for the percentage. So in that case, uh, for example, mixing of number and strings is easy. You have to join the string and numeric value together by using plus sign. जैसा कि मैंने कहा था प्लस साइन से आप कॉन्केटिनेट कर पाते हैं, ठीक है। So not perform the calculation rather than concatenate the whole expression. वो क्या करता है, कैलकुलेशन ना परफॉर्म करके उनको ऐड कर देता है। जैसे यहाँ पे मैंने लिखा document dot write total marks equals to, तो ये तो आपकी string है एज इट इज़, क्योंकि डबल कोटेशन में लिखी है, एज इट इज़ आपकी लिखी जाएगी। प्लस आपने किया है, इसका मतलब वो उसको कॉन्केटिनेट कर देगा, उसके साथ लिख देगा 450, तो ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन आपको रिटर्न हो जाएगा टोटल मार्क्स इक्वल्स टू 450। तो ये भी एक तरीका है कि आप जो है कॉन्केट कर सकते हैं किसी भी नंबर को किसी string के साथ में, ठीक है। अब बात करते हैं डेटा टाइप कन्वर्जन की। तो डेटा टाइप कन्वर्जन दो तरीके का आप JavaScript में देखते हैं, इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट। नाम से ही आपको पता चल रहा है कि इम्प्लिसिट दैट मीन्स ऑटोमेटिकली जो कन्वर्जन हो जाता है, एंड एक्सप्लिसिट जो हम अपना कन्वर्जन के लिए जो डेटा टाइप देते हैं देन वो नंबर आपका कन्वर्ट होता है दूसरे अ, किसी टाइप में। So JavaScript automatically convert the data when two different types are use in expression and evaluate the expression. This act is called type conversion. There are two types, one is implicit type conversion. So implicit में क्या होता है देखिए, this conversion is done by JavaScript automatically when expression is evaluated if there are two different type are given. दो अलग-अलग टाइप हैं बट दोनों ही कंपेटेबल नहीं है, not compatible to perform the operation. So implicit conversion उस केस में हो जाता है। If one value is a number and second is string with arithmetic operation given expression, then it convert string to the number and perform the arithmetic operation. ऐसे केस में होता है जब आपके पास नंबर है, दूसरा आपका जो है, अ, string है, तो आप कैसे उनको ऐड कर सकते हो, यानी कि कैसे उस पर अर्थमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। सो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, जो JavaScript है वो ऑटोमेटिकली उसका टाइप कन्वर्ट कर देता है। यानी कि जैसे यहाँ पे 14 प्लस डबल कोटेशन लिखा है, डबल कोटेशन मीन्स एक string है लेकिन उसमें कोई वैल्यू नहीं है, तो वो नल string है। तो नल string को अपने आप JavaScript जो है इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन से 0 मान लेगा और 14 प्लस 0 क्या रिटर्न कर देगा, 14 रिटर्न कर देगा। इन ए सिमिलर मैनर अगर आपने लिखा 13 इंटू फाइव, तो 5 वैसे string फॉर्मेट में लिखा है लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है 30 से, तो 5 को भी वो कैसा नंबर बना देगा और 5 को क्या कर देगा, न्यूमेरिक, अ, कन्वर्जन कर देगा, यानी कि, अ, जो उसका टाइप कन्वर्जन है वो नंबर कर देगा। तो 5 इंटू थर्टी कितना हो जाएगा, 150। तो ये आपका कहलाता है इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन। अ, JavaScript इसको ऑटोमेटिकली कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। सेकंड जो यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, if both the operands are strings we With arithmetic operator both are converted into the number and result is produce. जैसे ये 14 है और ये 15 है तो दोनों ही आपके नंबर हैं, तो इन दैट केस दोनों आपके नंबर्स को वो क्या strings को नंबर कन्वर्ट करके ऐड कर देगा, यानी कि 29 एज ए रिजल्ट आपको मिल जाएगा। If one value is null arithmetic operation then it convert to integer value 0। जैसे ये अभी मैंने कहा था नल प्लस फाइव है या कोई नल string है तो उसको 0 कंसिडर करता है और 0 प्लस फाइव क्या रिटर्न करेगा आपको, 5 रिटर्न करेगा। इन ए सिमिलर मैनर जो बुलियन अर्थमेटिक ऑपरेशन होता है वहाँ पे 0 और 1 वैल्यू होती है, यानी कि आपका ट्रू का मतलब क्या होता है 1 और फॉल्स का मतलब क्या होता है 0। तो यहाँ पे जैसे ट्रू का वैल्यू 1 है तो 1 प्लस फाइव क्या कर देगा रिटर्न 6, और फॉल्स का वैल्यू 0 कंसिडर होगा तो 0 प्लस फाइव क्या हो जाएगा 5। तो ये किस केस में होता है, बुलियन अर्थमेटिक ऑपरेशन के फॉर्मेट में होता है। If the value can not be converted, अगर वैल्यू कन्वर्ट नहीं हो पाती है, यानी कि कोई, अ, इस तरीके का है, फॉर एग्जांपल ए बी सी लिखा हुआ है तो आपको पता है कि यहाँ पे वैल्यू कन्वर्ट नहीं हो रही है, तो वो उसको लिख देगा not a number, N A N आपका रिजल्ट आ जाएगा। क्या रिजल्ट आ जाएगा, N A N, not a number. ये तो बात हो गई इम्प्लिसिट, ये कन्वर्जन जो था वो ऑटोमेटिकली JavaScript कर देता है। समटाइम्स आपको रिक्वायर्ड होता है कि आप स्पेसिफाई करते हैं किस टाइप से उसको कन्वर्ट करना है, तो वो कहलाता है एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन, जो यूजर खुद से बनाता है। Okay, developer by using the inbuilt method of type conversion. Now for example number है तो नंबर में कन्वर्ट करने के लिए हम नंबर मेथड का यूज करते हैं किसी भी नंबर, किसी भी string को। जैसे 40 है तो इसको नंबर में ये डबल कोटेशन में लिखा है, मैंने बताया है string हमेशा जब भी कोई वैल्यू डबल कोटेशन में लिखी है तो वो क्या कंसिडर होती है, string. तो यहाँ पे ये 40 string है, बट हमने उसको नंबर मेथड में यूज किया है तो वो उसको क्या कर देगा, न्यूमेरिक कर देगा। 40 को जो string थी उसको क्या बना देगा, numeric. In a similar manner अगर नंबर में हम नल वैल्यू यूज करते हैं तो नल को वो क्या कंसिडर करेगा, 0। नल या फिर, अ, एम्प्टी string यूज करते हैं, एम्प्टी string को भी वो नल समझता है तो वो भी आपका आंसर क्या हो जाएगा, 0। फॉल्स को वैल्यू को मानेगा 0, और अगर ट्रू यहाँ पे वैल्यू होती तो उसको क्या कंसिडर करता, 1 वैल्यू कंसिडर करता। टाइप आपने लिखा तो टाइप ना तो ट्रू है, ना फॉल्स है, ना नल है, ना एम्प्टी string है, तो उस केस में वो नंबर मेथड जो है क्या रिटर्न करेगा, N A N, not a number, right. तो ये कुछ कन्वर्जेंस होते हैं, जैसे नंबर, नंबर मेथड से हम इनको, अ, कंसिडर कर सकते हैं कि किस तरीके का आपका जो इनपुट है वो किस तरीके का कन्वर्ट करना है, उसको न्यूमेरिक कन्वर्ट करने के लिए हम इसका नंबर मेथड का यूज़ करते हैं। पार्स इंट की अगर मैं बात करूं, this method returns the integer value by accepting two arguments. हम इसमें दो आर्ग्यूमेंट पास करते हैं और उसके अकॉर्डिंग इंटीजर वैल्यू हमें मिलती है। जैसे फर्स्ट आर्ग्यूमेंट क्या होता है, string हैविंग न्यूमेरिक वैल्यू। जो फर्स्ट जो आर्ग्यूमेंट होता है वो न्यूमेरिक नंबर आपका होता है। Second argument is the radix, यानी कि बेस आपका होता है, which specify returning value present in the specific नंबर सिस्टम। तो ये तरीका होता है पार्स इंट को यूज करने का। दो हम उसमें पास करते हैं, पहला आर्ग्यूमेंट जो है कोई न्यूमेरिक वैल्यू और दूसरा उसका जो वो किस रेडिक्स में है, किस उसका बेस क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे इफ़ रेडिक्स इज ओमिटेड, अगर रेडिक्स नहीं लिखा आपने, either it checks beginning to the string of radix. For example if string begins with O X then radix is sixteen, यानी कि hexadecimal. If string begins O, अगर string ओ से बिगिन हो रही है तो वो क्या कहलाएगा, ऑक्टल नंबर। ओ एक्स है तो हेक्साडेसिमल और ओ है तो ऑक्टल नंबर होगा, otherwise radix is taken ten. और अदर केसेस में वो उसको क्या मानेगा, रेडिक्स यानी कि बेस को क्या मानेगा, टेन मानेगा, ठीक है। डेसिमल नंबर सिस्टम जो आप पढ़ते हो, ठीक है, zero to nine, ten, eleven, twelve, thirteen, ये रेडिक्स क्या, ये क्या है, डेसिमल नंबर सिस्टम है। जहाँ पे नंबर्स आठ होते हैं, डिजिट आठ होते हैं, जीरो टू लेके सेवन, सेवन के बाद one zero, one one, one two हो जाता है। हेक्साडेसिमल में जीरो टू आपका नाइन, नाइन के बाद A B C D E और एफ तक, एफ को एज ए सिक्सटीन कंसिडर होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल दिया हुआ है, यहाँ पे आपने टेन लिखा लेकिन टेन के बाद में एक ही आर्ग्यूमेंट है, दूसरा आर्ग्यूमेंट नहीं है यहाँ पे, यानी कि बेस हमने पास नहीं किया, तो वो बेस बाय डिफ़ॉल्ट उसको क्या समझ लेगा, ना तो आपने ओ एक्स लिखा ना आपने ओ लिखा, तो आपका डेसिमल हो जाएगा। और डेसिमल में दशमलव जो आपकी संख्या होती है उसमें डेसिमल वन जीरो जो है टेन ही कहलाता है, तो रिटर्न क्या होगा, टेन। यहाँ पे फोर्टी पॉइंट थ्री थ्री है, ठीक है, तो ये क्या करता है, इंटीजर वैल्यू पास कर, रिटर्न करता है। तो यहाँ भी अगर आपने बेस नहीं लिखा, क्योंकि दो वैल्यू पास करनी होती है, फर्स्ट आर्ग्यूमेंट न्यूमेरिक वैल्यू और दूसरा आपका रेडिक्स, यहाँ भी रेडिक्स नहीं लिखा तो वो क्या कंसिडर करेगा, टेन कंसिडर करेगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी। यहाँ पे देखिए नाइनटीन कोविड लिखा आपने, तो यहाँ पे देखेंगे कि नाइनटीन कोविड लिखा है लेकिन हमने क्या नहीं पास किया इसके अंदर, बेस पास नहीं किया, तो ये आपका जो है string आपका कंसिडर नहीं करेगा, जो न्यूमेरिक वैल्यू है नाइनटीन वो आपका रिटर्न हो जाएगा। ऐसे अगर कोविड नाइन्टीन है तो ये आपका न्यूमेरिक से स्टार्ट नहीं हो रहा है, अल्फ़ाबेट से स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पे वो इसको क्या करेगा, एन ए एन रिटर्न करेगा कि ये एक नंबर नहीं है, नोट ए नंबर, ये डिफरेंस होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यू से स्टार्ट होना चाहिए था फर्स्ट आर्ग्यूमेंट, ठीक है। नाउ पार्स इंट फिफ्टीन कोमा एट, यहाँ पे देखेंगे, देखिए फिफ्टीन कोमा एट, तो आपने रेडिक्स पास कर दिया एट, एट का मतलब क्या हो गया, octal number system. Octal number system में फिफ्टीन को कैसे लिखते हैं, फिफ्टीन को आप एट से डिवाइड कीजिए, देखिए एट वन जा एट और कितना रिमाइंडर बचता है आपका सेवन, ठीक है, तो आपका ये हो जाएगा सेवन। तो अब जो नंबर रिपीट होते हैं, यानी कि सेवन डिजिट पे आपका ये आपका जो है सेवन रिमाइंडर आ रहा है इस केस में। अब इसको फिफ्टीन को आप लिखते हैं ऑक्टल के अंदर थर्टीन, तो रिटर्न क्या हो जाएगा आपका नंबर थर्टीन, ठीक है।
नाउ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपने लिखा बेस सिक्सटीन, तो ये आपका क्या कंसिडर हो जाएगा, आपका बाईस रिटर्न कर देगा। तो ये डिफरेंट तरीके होते हैं कि आप पार्स इंट को यूज कर सकते हो। इन सिमिलर मैनर आपके पास पार्स फ्लोट का भी ऑप्शन होता है, फ्लोट वैल्यू आप रिटर्न करवाते हैं। इसमें भी आपका वही होता है कि method return integer value accepting one string argument and conversion of a number, if number exist it convert number into, otherwise return N A N. यहाँ पे ट्वेंटी थ्री है तो रिटर्न कर देगा twenty three, twenty three point five five, twenty three yard है तो ट्वेंटी थ्री रिटर्न कर देगा, लेकिन नंबर न्यूमेरिक से, सॉरी अल्फ़ा न्यूमेरिक नंबर है, अल्फ़ाबेट से स्टार्ट हो रहा है, तो वो रिटर्न क्या करेगा, नोट है नंबर रिटर्न करेगा। ठीक है, इन अ सिमिलर मैनर अगर आप इवेलुएट, इवेलुएशन करना चाहते हैं, कोई एक्सप्रेशन दिया है उसको सोल्व करना चाहते हैं, तो आपके पास इवेलुएशन मेथड होता है ई वी ए एल। ठीक है, it's a short form of evaluate. तो ये जो एक्सप्रेशन है ये इसको सोल्व करेगा। ठीक है, तो आपका जब आप इसको सोल्व करेंगे तो डिवीजन पहले करेंगे, टू हो जाएगा, एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन आपका एज ए रिजल्ट आपको मिल जाएगा। तो ये तरीका है। Now converting strings, string convert करने का आपके पास में यहाँ पे ऑप्शन होता है। string को आप जैसा मैंने कहा कि this is the method to convert any string value where possible accepting one argument, if argument is integer value it convert to the string. जैसे आपने लिखा string फोर्टी, तो वो उसको एज ए string कंसिडर करेगा चालीस को। ठीक है, नंबर नहीं है, न्यूमेरिक नहीं कंसिडर करेगा, क्या रिटर्न करेगा वो, string रिटर्न करेगा। If argument is boolean type then string false is consider as a false. और आपने नल वैल्यू दिया तो आपका क्या कर देगा, उसको नल को भी क्या मानेगा, string कन्वर्ट कर देगा, string एज ए string उसको रीड करेगा। In a similar manner boolean method होता है। बुलियन मेथड में आप अगर कोई वैल्यू जीरो फॉल्स नल अगर आप पास करते हैं तो वो आपका जीरो कंसिडर होगा या फॉल्स कंसिडर होगा। कोई भी वैल्यू पास करते हैं, ठीक है, other than null, other than empty, तो वो आपका ट्रू कंसिडर होगा। जैसे ट्वेंटी फाइव पास किया बुलियन मेथड में तो ट्रू, हेलो पास किया ट्रू, बट अगर आप जीरो पास करते हैं या नल पास करते हैं या एम्प्टी पास करते हैं तो वो रिटर्न क्या करेगा, फॉल्स रिटर्न करेगा। बुलियन में दो ही वैल्यू आती है, आइदर ट्रू और फॉल्स। ठीक है, तो ये कुछ आपके पॉइंट्स थे एंड डेफिनेटली होप कि आपको समझ आए होंगे। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के मेरे से पूछ सकते हैं। सो नेक्स्ट जो आपका वीडियो है उसमें हम लोग आपका फोर्थ सेक्शन स्टार्ट करने वाले हैं। So till then keep watching, keep learning, thank you.